नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए reasoning का कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न लेकर के आया हूँ और अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। तो चलिए देर ना करते हुए हम शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, पहला प्रश्न पहला प्रश्न आपका, दिए गए प्रश्न में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर कौन सी संख्या आएगी? तो देखिए सिंपल सा प्रश्न दोस्तों, देखिए क्या है, यहाँ पांच है और पांच से बढ़कर के नौ हो गया, नौ से बढ़कर के अठारह हो गया, अठारह से बढ़कर के चौंतीस हो गया और चौंतीस से बढ़कर के उनसठ हो गया। अब देखिए पांच से ये कितना बढ़ रहा है तो प्लस चार हो गया। अब नौ से ये अठारह हो गया तो प्लस कितना हो गया दोस्तों, तो ये नौ हो गया। फिर अठारह से ये बढ़ करके चौंतीस हो गया तो कितना प्लस हो गया, चौदह में आठ घटाइए तो छः और दो में एक गया, दो में एक घटाइए तो एक होगा, ठीक है। और फिर ये घटा के देखिए नौ में चार गया तो कितना हुआ पांच और पांच में तीन गया तो दो, ठीक है। यानी यहाँ चार बढ़ रहा है, फिर नौ बढ़ रहा है, ये सोलह बढ़ रहा है, फिर पच्चीस बढ़ रहा है। तो ये देखिए क्या है दोस्तों, ये हमारा जो है सो दो का स्क्वायर है, ये हमारा जो है सो तीन का स्क्वायर है, ये हमारा जो है सो चार का स्क्वायर है, ये हमारा पांच का स्क्वायर है। इस तरह से बढ़ रहा है दोस्तों, दो का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर, चार का स्क्वायर, पांच का स्क्वायर। तो यहाँ जो बढ़ेगा दोस्तों वो बढ़ेगा, क्या बढ़ेगा तो छह का स्क्वायर, क्या हो जाएगा तो छह का स्क्वायर। और ये यहाँ छत्तीस प्लस हो जाएगा दोस्तों, कितना छत्तीस प्लस हो जाएगा। तो ये उनसठ और छत्तीस को जोड़ दीजिए, फिफ्टी नाइन और थर्टी सिक्स ये जोड़ दीजिए तो नौ छः पंद्रह हो गया, पाँच तीन आठ एक नौ, कितना हो गया पंचानवे दोस्तों। तो यहाँ क्या आएगा तो पंचानवे आएगा, यही हमारा आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो सही आंसर क्या हुआ तो सी नंबर हुआ दोस्तों। सिंपल सा प्रश्न था। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं दोस्तों। अब देखिए दूसरे नंबर प्रश्न दोस्तों, दूसरा नंबर प्रश्न है आपका, प्रश्न चिन्ह के स्थान पर सही अंक को भरें। देखिए दोस्तों कैसे बनता है। अब यहां है हमारा बीस है, यहां है चार, यहां देखिए इसमें यहां नीचे क्वेश्चन मार्क है दोस्तों, ठीक है। तो और सबसे बड़ा अंक नीचे में है, तो दो और चार को क्या करें कि बीस आ जाए, तीन और नौ को क्या करें कि नब्बे आ जाए। जो मेथड हम यहाँ यूज करेंगे वही मेथड हम ये यहाँ पे यूज करेंगे दोस्तों। तो देखिए कैसे बनता है सो हम ऐसे करते हैं, चार और दो को जोड़ते हैं तो चार और दो छः होता है और डबल करते हैं तो बारह आता है, फिर भी नहीं आता है। चार को दो से गुना करते हैं तो चार दूनी आठ, ठीक है, और डबल भी करते हैं तो नहीं आ रहा है दोस्तों। तो हम क्या करेंगे, सिंपल सा ट्रिक आजमाते हैं दोस्तों। इस दो का स्क्वायर कर दीजिए प्लस चार का स्क्वायर कर दीजिए, तो क्या होगा, देखिए यहाँ नीचे लिख, चलिए यहीं लिख देते हैं, दो दूनी चार और चार चौके सोलह। अब इसको जोड़ देंगे तो बीस आ जा रहा है, यानी ये हमारा आ गया दोस्तों। वही ट्रिक हम यहाँ यूज करेंगे, तो तीन का स्क्वायर प्लस नौ का स्क्वायर, अगर इसको करते हैं दोस्तों तो क्या होता है, ये हमारा नौ आ गया और नौ नौ इक्यासी, और इसको जोड़ देंगे हम तो इक्यासी और नौ नब्बे आ गया दोस्तों। अब तो ये नब्बे आ गया, ठीक है। तो ये मेथड हमारा काम कर गया दोस्तों, वही हम यहाँ तीसरे में यूज करेंगे। तो क्या करेंगे, एक का स्क्वायर करेंगे और प्लस सात का स्क्वायर करेंगे। अब एक का स्क्वायर एक आएगा और सात का स्क्वायर उनचास हो जाएगा। अब इसको हम जोड़ देते हैं तो कितना आ जाएगा दोस्तों, तो ये पचास आ जाएगा। तो सही आंसर क्या हो जाएगा, तो पचास। तो यहाँ कितना आएगा दोस्तों, तो पचास आएगा, ठीक है। तो सही आंसर हो गया बी नंबर दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। देखिए दोस्तों तीसरे नंबर प्रश्न को देखिए, तीसरा नंबर प्रश्न दोस्तों, तीसरा नंबर प्रश्न है, दिए गए पासे में तीन के विपरीत फलक पर कौन सा अंक है। आज मैं जो ट्रिक बताऊंगा दोस्तों, इस तरह से आप हमेशा यूज करें, एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा पासा का। तो देखिए सबसे पहला बात देखिए कि दोनों पासा में या तीन के विपरीत पूछ रहा है कि कौन सा अंक मिल रहा है, तो यहां भी पांच है, यहां भी पांच है, और क्या मिल रहा है, चार नहीं मिल रहा है, छह भी नहीं मिल रहा है, ठीक है। तो दोनों में कॉमन जो है दोस्तों पांच है। तो इस तरह से घर बनाइए। चलिए नीचे बनाते थोड़ा सा, यहां पर दोस्तों इस तरह से दो लाइन खींचिए, ये खींचे दोस्तों, और इस तरह से चार घर बनाइए, दो तीन एक चार, चार घर बनाए दोस्तों। अब राइट साइड से, दाहिने साइड से एक घर छोड़ करके ऊपर में एक बना दीजिए इस तरह से गोल, और एक नीचे बना दीजिए, ठीक है। अब इस तरह जो बनाए दोस्तों, थोड़ा सा टेढ़ा हो गया है, इस तरह बना दिया दोस्तों। अब क्या कि बस यही ध्यान रखिएगा, दाहिने साइड से एक घर छोड़ के बनाना है आपको। जो कॉमन आया दोस्तों यहाँ इसको बीच में बैठा दीजिए, ठीक है। अब घड़ी की सुइयों की दिशा में यानी क्लॉकवाइज ये हम ऐसे घुमाते हैं, ठीक है। इसमें भी हम इसी तरह से क्लॉकवाइज लेंगे। तो पांच के बाद चार है, क्या है, पांच के बाद चार है, यहाँ हम चार ले लेते हैं, और चार के बाद ये इधर आया, और फिर यहाँ से ये छः है, यहाँ छः लिख देते हैं दोस्तों।
फिर देखिए ये इसमें अब हम लेते हैं पांच के बाद फिर घड़ी के सुइयों के दिशा में पांच के बाद दो है तो यहाँ दो लिख दिए, और फिर उसके बाद ये जो है हमारा तीन है, यहाँ हम तीन लिख दिए। अब दो हो गया, तीन हो गया, चार, पाँच, छः हो गया, घट क्या आ रहा है दोस्तों तो एक, तो यहाँ खाली स्थान हम यहाँ एक अपने से डाल देंगे। अब पूछ रहा है तीन के विपरीत फलक पर कौन सा अंक है दोस्तों, तो देखिए ये तीन यहाँ पे है, थोड़ा कलर चेंज करता हूं। देखिए दोस्तों ये तीन जो है सो यहाँ है, तीन यहाँ है, तो एक घर छोड़ के यानी इस पांच को छोड़िए और तीन के विपरीत ये छह हो जाएगा। क्या हो जाएगा? छह। तो सही आंसर क्या होगा दोस्तों? तो छह। इस तरह प्रश्न जब भी रहे, अब चार के विपरीत पूछे तो चार के विपरीत दो हो जाएगा दोस्तों, ठीक है, दो के विपरीत चार, तीन के विपरीत छह और पांच के विपरीत एक हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। एक घर छोड़ करके आप जब भी लीजिएगा दोस्तों तो एक घर छोड़ के लीजिएगा, वो विपरीत होगा। एक मिनट, थोड़ा सा मिट गया, इसको थोड़ा सा बना देते हैं। तो जब भी इस तरह का प्रश्न रहे दोस्तों तो बस एक घर छोड़ के लीजिएगा। देखिए तीन, एक के विपरीत क्या हो गया? पांच हो गया। चार के विपरीत एक घर छोड़ दिए, पांच को छोड़ दिए तो दो हो गया, ठीक है। अब तीन के विपरीत क्या होगा? तो छह होगा। क्या होगा? तीन के विपरीत छह होगा, एक घर छोड़ करके दोस्तों। छह के विपरीत तीन, ठीक है, एक घर छोड़ के। एक के विपरीत अगर पूछ दे तो पांच होगा, तीन को छोड़ दीजिएगा, ठीक है, एक घर छोड़ के दोस्तों। पांच का विपरीत तीन छोड़िए, एक हो जाएगा। तो यहां पूछ रहा था आपका तीन के विपरीत, तो तीन के विपरीत क्या है दोस्तों? तो छह है, पांच को छोड़ दिए एक घर, तो सही आंसर क्या हो गया? तो ए नंबर दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए चौथे नंबर प्रश्न दोस्तों, पासा जो है हमेशा दोस्तों ये जो एक ना एक, एक से दो प्रश्न आता है दोस्तों, हर एग्जाम में रहता है। अब देखिए चौथे नंबर प्रश्न आपका, दिए गए पासे में यू के विपरीत फलक पर कौन सा अंक है। अब ये खुला पासा है दोस्तों, यानी ओपन पासा। अब ओपन पासा है दोस्तों, वो बंद पासा था। चलिए अब इसमें भी आपका कोई प्रॉब्लम नहीं दोस्तों, एकदम आज देखिए, आज के बाद कभी भी नहीं भूलिएगा। यू के विपरीत फलक पर, अब यहां देखिए दोस्तों, यहां भी सेम कंडीशन है, एक घर छोड़ करके लीजिएगा, टी का विपरीत एक्स हो जाएगा, ठीक है, ये है। एस का विपरीत क्या हो जाएगा? डब्ल्यू हो जाएगा। अब हमसे पूछ रहा है यू का विपरीत, तो यू का विपरीत क्या हो जाएगा दोस्तों? एक घर छोड़ करके यानी भी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? तो भी। सही आंसर क्या हो गया? भी, यानी एक घर छोड़ कर लीजिएगा दोस्तों, ठीक है। टी के विपरीत हमारा एक्स आ गया, यू का विपरीत जो है सो भी आ गया और डब्ल्यू का विपरीत एस हो गया, यू के विपरीत भी, तो सही आंसर क्या हो गया? तो भी हो गया दोस्तों। यानी एक घर छोड़ के लीजिएगा, इसमें बस यही ध्यान रखना है दोस्तों।
लेकिन ये जो किनारे फलक है, ठीक है, एस एस का विपरीत डब्ल्यू, यानी ये किनारे किनारे वाला हो जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए पांचवा नंबर प्रश्न दोस्तों, पांचवा नंबर प्रश्न क्या रहा है आपका, दिए गए प्रश्न में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर कौन सी संख्या आएगी। देखिए पांचवा प्रश्न है, अब यहां जो है दस है दोस्तों, यहां नौ है और यहां क्वेश्चन मार्क है, ठीक है। अब पांच दो चार एक को क्या करें हम कि हमारा दस आ जाए। ये देखिए दोस्तों, इस पांच, इस दो, चार और एक को क्या करें कि हमारा जो है सो दस आ जाए। अगर पांच को जोड़ते पांच दो सात, सात चार ग्यारह, ग्यारह एक बारह हो गया, ठीक है, बारह हो गया और ये दस है दोस्तों। अगर दो घटा दे, बारह में दो घटा दे तो दस आ गया। अगर इस तरह करें, हम इस दो को घटाए, चार तीन सात, सात पाँच बारह, बारह तीन पंद्रह, पंद्रह में अगर इस तीन को घटाते हैं, पंद्रह में अगर तीन घटाते हैं तो हमारा जो है सो बारह आ रहा है दोस्तों। कितना आ रहा है, बारह। अरे यहाँ नौ है, तो ये मेथड हमारा काम नहीं करेगा दोस्तों। तो चलिए देखते हैं, देखिए कैसे बनाइएगा सो थोड़ा सा दिमाग लगाने की जरूरत है, कुछ भी नहीं है दोस्तों। अब हम फिर जोड़ के देखते हैं, पाँच प्लस दो प्लस चार, और हम एक को घटा दे रहे हैं दोस्तों, इसको घटा दे रहे हैं, इसको प्लस किए, इसको प्लस किए, इसको प्लस किए और एक को माइनस कर देते हैं। अगर एक को माइनस करते हैं तो देखिए कितना आता है, पाँच दो सात, सात चार ग्यारह, ग्यारह में एक घटा दीजिए तो हमारा आ गया दस, यानी ये हमारा दस आ गया दोस्तों। उसी तरह हम यहाँ करते हैं, ये प्लस करेंगे, ये प्लस करेंगे, ये प्लस करेंगे और इसको माइनस कर देते हैं। तो इसमें है चार प्लस तीन प्लस पाँच माइनस, ये कितना है तीन, तीन को माइनस कर रहे हैं। अब जोड़िए चार तीन सात पाँच बारह, बारह में तीन घटाएंगे तो हमारा नौ आ गया दोस्तों, यह नौ है भी, ठीक है। तो ये मेथड काम कर गया दोस्तों, वही हम इसमें करेंगे। तो इसमें क्या करते हैं, दो प्लस चार प्लस छः और माइनस एक, इसको माइनस कर दिए, ये प्लस किए, ये प्लस किए और ये प्लस किए। अब कितना आ रहा है, छः चार दस दो बारह, और बारह में एक घटा दीजिए तो कितना आ गया दोस्तों, ग्यारह। यही हमारा आंसर हो गया दोस्तों। तो सही आंसर क्या हो गया, तो सी नंबर हुआ दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए छह नंबर प्रश्न दोस्तों, छह नंबर प्रश्न है आपका, चार मित्र ए बी सी डी में सबसे हल्का बी है, सबसे हल्का बी है, सी डी से भारी है लेकिन ए से हल्का है, तो सबसे भारी कौन है। देखिए दोस्तों, इस तरह के प्रश्न में थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना है, ज्यादा नहीं सोचने की जरूरत है। सबसे हल्का कौन है, सबसे हल्का बी है, यहां लिखिए सबसे हल्का सबसे हल्का जो है सो बी है। चलिए यहाँ क्लियर हो गया। अब बोला सी डी से भारी है, तो देखिए इस तरह जब बनाते हैं तो ये बड़ा होता है, इधर बड़ा होता है और ये जो है इधर छोटा होता है, ठीक है। अब सी डी से भारी है तो सी हमारा जो है सो डी से भारी है, यानी सी बड़ा है डी से, ठीक है। अब फिर बोल रहा है लेकिन ए से हल्का है, कौन? ए से, से हल्का है तो कौन है? सी हल्का है, तो ए से हल्का है कौन? सी, ये हो गया, यानी ए, ए के बाद सी आएगा, ठीक है। देखिए यहाँ, यहाँ सी, यहाँ सी, ए से छोटा है तो एक यहाँ आ जाएगा ए, ए के ए बड़ा हुआ, उसके बाद सी हुआ, उसके बाद डी हुआ, और सबसे हल्का बी है तो सबसे हल्का बी हो गया। तो अब इसमें पूछ रहा है सबसे भारी कौन है, सबसे भारी कौन है? सबसे बड़ा ए है, यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो सही आंसर क्या हुआ दोस्तों? तो ए नंबर। चलिए आज यहीं तक दोस्तों। दोस्तों अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दें दोस्तों। तो चलिए कल मिलते हैं, थैंक यू।